जैसे कि हम सभी जानते कि Vivo Z1 Pro इंडिया में लॉग चो चुका है और Vivo के तरब से Z-series का यह पहला स्मार्टफोन है जिसको एक गेमिंग सेंट्रे की स्मार्टफोन भी बुला जा सकता है एक 6.53 इंच की AMOLED डिस्पले, Snapdragon 712, AI प्रोसेसर, इसके अलाव़ ट्रिपल रियर कैमरा सेटप, 16MP प्लस 8MP प्लस 2MP वाला, इसके अलाव़ एक 32MP का सेलफी कैमरा Vivo Z1 Pro की खासित में से एक है अब आताती है कि ऐसे कौन से स्मार्टफोन से जो Vivo Z1 Pro के साथ में कंपेट कर सकते हैं Galaxy A50, Poco F1 and Motorola One Vision जो अभी अभी लाँच हुआ था, इसके साथ में अच्छी कासी तरीके से कंपेट कर सकते हैं तो हम आज इनी चारे स्मार्टफोन के परें बारे में बात और बताएंगे पर प्हाएंगे कि इन चारे स्मार्टफोन से कौन से स्मार्टफोन की फीक्चर सबसे अच्छे है lets find out you are watching Tech, Tech X Milan या चले जानते कुछ बड़ आए अगर डिस्प्ले की बात कर लेते हैं तो Vivo Z1 Pro में आपको 6.53 इंच की M-OLED डिस्प्ले देखने को मिल जाती है Motorola One Vision में आपको 6.3 इंच की LTP-S IPS LCD डिस्प्ले देखने को मिल जाती है वही आपको Galaxy A50 में 6.4 इंच की Super M-OLED डिस्प्ले देखने को मिल जाती है Poco F1 में आपको 6.18 इंच वाली IPS LCD डिस्प्ले देखने को मिलती है अगर डिस्प्ले की बात कर लेते हैं तो आपको Vivo Z1 Pro में बड़ी स्क्रीन मिलती है पंच होल वाली तो डिस्प्ले के मामले में Vivo Z1 Pro अगर आप प्रोसेसर की बात कर लेते हैं तो Vivo Z1 Pro में आपको देखने को मिलता है Qualcomm Snapdragon 712 AI प्रोसेसर Motorola One Vision में आपको देखने को मिलता है Exynos 9609 प्रोसेसर वही आपको Poco F1 में देखने को मिलता है Qualcomm Snapdragon 845 प्रोसेसर दुसरे तरफ Galaxy A50 में आपको Exynos 960 प्रोसेसर देखने को मिलता है अब यदि प्रोसेसर में Qualcomm Snapdragon 845 वर्सेस Qualcomm Snapdragon 712 ये प्रोसेसर करते है तो इसमें सबसे ज़दा फास्ट प्रोसेसर बोल सकते है Qualcomm Snapdragon 845 प्रोसेसर को जो आपको Poco F1 में मिलता है तो प्रोसेसर के मामले में Poco F1 अब अगर GPU की बात कर लेते हैं तो VW 11 Pro में आपको देखने को मिलता है Android 616 GPU जबकि आपको Motorola One Vision और Samsung Galaxy A50 में सेम GPU देखने को मिलता है Mali 672 MP3 वाला जबकि आपको Poco F1 में देखने को मिलता है Android 630 GPU अब अगर फास्टेस्ट GPU की अगर बात करते हैं तो Android 630 सबसे फास्टेस्ट GPU है दूसरी GPU के मामले में जो आपको Poco F1 में मिलता है तो यहाँ पे भी Poco F1 अगर आप बात कर लेते RAM वेरंट्स की तो आपको VW 11 Pro में आपको 2 RAM वेरंट्स मिल जाते है 4GB, 6GB Moto 1 Vision में आपको सिर्फ एक अई RAM वेरंट्स देखने को मिलता है 4GB वाला Galaxy A50 में भी आपको 2 RAM वेरंट्स देखने को मिल जाते है 4GB, 6GB वाले वही आपको Poco F1 में भी 2 वेरंट्स देखने को मिल जाते है 6GB और 8GB अब अगर इस्टोरिज की बात कर लेते तो Vivo Z1 Pro में आपको 128GB का इंटर्ले इस्टोरिज देखने को मिल जाते है 64GB, 128GB and 256GB के वेरंट्स देखने को मिल जाते है अब यदि fingerprint sensor की बात कर लेते तो Vivo Z1 Pro में आपको rear-mounted fingerprint sensor मिल जाता है इसके अलावा आपको Poco F1 में face unlock और rear-mounted fingerprint sensor मिल जाते हैं लेकिन Galaxy A50 में आपको in-display fingerprint sensor मिलता है Moto One Vision में भी आपको rear-mounted fingerprint sensor मिलते हैं अब यह दी cameras की बात कर लेते हैं तो Devo Jordan Pro में आपको triple rear camera setup देखने को मिलता है 16MP plus 8MP plus 2MP वाला इसके अलावा Moto One Vision में आपको dual rear camera setup देखने को मिलता है वही Poco F1 में आपको 12MP plus 5MP वाला dual rear camera setup देखने को मिलता है अब इसी front cameras की बात करते हैं तो Devo Jordan Pro में आपको under-display वाला 32MP वाला front camera देखने को मिल जाता है Moto One Vision में आपको 25MP वाला front camera देखने को मिलता है वहीं आपको Galaxy A50 में भी 25MP वाला front camera देखने को मिलता है जबकि Poco F1 में आपको 20MP वाला front camera देखने को मिलता है अब अगर battery की बात कर लेते हैं तो Vivo Z1 Pro में आपको 5000 mAh की battery मिल जाती है वहीं आपको Galaxy A50 और Poco F1 में 4000 mAh की battery मिलती है जबकि Moto One Vision में सबसे कम 3500 mAh की battery देखने को मिलती है अब यदि बात करते हैं fast charging के बारे में तो Vivo Z1 Pro और Poco F1 में आपको 18W fast charging support मिल जाता है इसके लावा आपको Moto One Vision और Galaxy A50 में 15W fast charging support मिल जाता है अब यदि बात कर लेते हैं OS version की तो आपको 4 स्मार्टफोन में से Android का latest version Android 9 Pie देखने को मिल जाता है अब यदि बात कर लेते हैं other feature की तो आपको 3.5mm audio jack देखने को मिलता है तीनों स्मार्टफोन में Motorola One Vision, Poco F1 और Galaxy A50 में लेकिन आपको Vivo Z1 Pro में 3.5mm audio jack देखने को नहीं मिलता है अब यदि बात कर लेते हैं USB Type-C port की तो Vivo Z1 Pro में आपको ये देखने को नहीं मिलता है वही आपको पुराना वाला Micro USB port देखने को मिलता है बाकी के तीनों स्मार्टपोन में आपको USB Type-C port देखने को मिलता है अब यदि प्राइजिंग की बात कर लेते हैं तो Vivo Z1 Pro मिलता है आपको 14,919 रूपीज में लेकिन फिर भी flagship level का chipset बोल सकते इसको जो की Snapdragon 712 AI processor से भी ज्यादा फास्ट है Galaxy A50 में भी आपको ट्रिपल रेर camera setup देखने को मिल जाता है लेकिन जो processor है Exynos 9620 processor इसके कारण ये phone थोड़ा सा फीका पड़ जाता है लेकिन wide angle lens नहीं मिलता है जो की आपको Vivo Z1 Pro में मिलता है इसी एक smartphone को चूज करना तो काफी जाद मुश्किल है लेकिन सारकेल जो है प्रोसेसर पर डिपेंड करता है M14 smartphones में सबसे अच्छा प्रोसेसर है Poco F1 का जिसमें आपको मिलता है Qualcomm Snapdragon 845 processor अगर आप चाते है एक नया प्रोसेसर यूज करना जो की आपको Vivo Z1 Pro में मिलता है Qualcomm Snapdragon 712 AI processor नया प्रोसेसर यूज करने का माने तो आप इसको पर्चेस कर सकते हो अंडर डिस्प्ले कैमरा यूज करने का माने तब भी आप Vivo Z1 Pro ले सकते है एक अच्छा कैमरा भी मिलता है फ्रेंट कैमरा आपको 32MP का फ्रेंट कैमरा देखने को मिलता है इसके लावा triple rear camera setup भी देखने को मिलता है तो एक बार आप Vivo Z1 Pro के साथ में जा सकते है लेकिन अगर आप चाते हैं एक अच्छा processor तो Poco F1 के साथ में जा सकते हैं पास में दो च्वाइस है Poco F1 या फिर Vivo Z1 Pro मुझे comment box पर comment करके बताए कि इन चारों स्मार्टफोन में से आपको कौन सा स्मार्टफोन सबसे ज़्यादा पसंद आया मेरे सबसे तो कई लोग ये बोलेंगे कि हमको Vivo Z1 Pro पसंद आया किसी कोई बोलेगा कि Poco F1 पसंद आया comment box पर comment करके ज़रूर बताए मुझे और अगर आपने मेरे चैनल को सस्क्राइब ने किया तो सस्क्राइब कर लिजे कि इस तरह के वीडियो मैं डेली बेसिस पे लाता रहता हूँ अगर आपने भी इस वीडियो को लाइक नहीं किया है तो लाइक कर दीजिए अगर आपको इस वीडियो पसंद आयोगी तो फिलाल मिलेंगे अपने अगले वीडियो में तब तक कि दिमाएं